कि अज़ का मैं उसमेलन सरी और आप देख रहे हैं यूपी लाइब हंड्रिर प्यून जहां हम लेकर आते हैं देश वदुनिया की तमाम एहम वचोटी बड़ी खबरे लेकिन खबर दिखाने से पहले हम आप से निवेदन करेंगे लॉपडाउन का पालन करें परसासन का सयोग करें घर में रहें सुरच्चित रहें अब एक नजर खबरों की तरह पूरा मामला उत्तर परदेश के जनपत बहराईच विकास खंड रिसिया तैसिल नानपारा के अंतरगत गराम पंचायत पूरे अलस्त के मजरा अलस्त प्रुवागा है जहां नजर मुहमत के घर में अचानक आग लग गई उनका फूस का छपर चंद मिनटों में खंड हर में बदल गया गरामीडों की मदद से किसी तरह आग पर काबूप पाया गया हमारे संबादाता से हुई वारता की अनुसार पीड़ता रेस्मा वाइफ आप नजर मुहमत यों लड़के नूर मुहमत सनाफ नजर मुहमत ने बताया कि घर में अग्यात कारणों से आग लगी है देखते ही देखते फूस का शपर धू धू कर जलने लगा घर में रखा सारा सामान जल कर राख हो गया 22 शान के लिए बिगत दिन एक लाग दसजार रूपे बैंक से लाए थे जो घर में रखा वो भी जल कर राख हो गया साथ ही ईद के कपड़े एक अधत मोबाइल यों कीमति गहने जेवरात भी यहां तक घर की रखा रासन भी जलकर राख हो गया मौके पर पूछतास करने पर पता चला कि करीब दो गंटे पूर्ब की यह गड़ना है संबंदत अधकारियों को भी सुचित किया गया जिसमें लेकबाल महोदे ने बताया कि हमने सुचना आलापसरों को दे दिया है यो मोके की जांस कल करेंगे हमारे संबादाता मक्सूद रजा के साथ आज सफिक खान की रिपोर्ट चला कि आपकी काउने माता हैं अच्छा चा क्या क्या नुक्सान हुआ आपका अच्छा यह पता नहीं चल पाया आप लोगों की आग कैसे लगी यह सब उसी में जल गया है बक्सा और जो भी नुक्सान हुआ है यह सब आपका वही आग में जल गया है किसी पर आपको सक तो नहीं है कि किसी ने आग लगाया है किसी पर सक नहीं है आप लोग क्या कहना आग लगी है या फिर कोई किसी ने लगाया है और कहीं ऐसा तो नहीं है कि बिद्दो तो गहरा से अगर लाइट लगी है लाइट से नहीं लगी है ना अचानक आग लगी है चलिए ठीक यह आपका नुकसान हुआ है सामान परा हुआ भी खेरा हुआ यह सवाब का नुकसान हुआ है